गुड़ इवनिंग प्यारे बच्चों कैसे हैं सब बढ़िया आज हमारा लेजर का फॉर्थ क्लास है फर्स्ट क्लास में बेसिक देखा सेकेंड क्लास के अंदर थोड़ा कंपाउंड एंट्रिस और ट्राइल बिलेंस देखा थर्ड क्लास के अंदर एक कोश्चन किया वो कोश्चन मैंने वेबसाइट पर अप्लोड भी कर दिया है वहां से आप कोश्चन डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बाद अब आपका थर्ड क्लास आगे थर्ड क्लास है लेजर का और लास्ट क्लास मानके चलो एक तरीके से इसका डाउट सेशन लूगा मैं लाइव क्लास सब्सक्राइब मारा ज्यूण क्या म engag यानोगल लाइगा तो पाले मैं जेनल एंट्री करते हैं भी क्स अपर स्टाहों करें फ़र्स एंट्रिशर फोड़ग समृबुमिरी तो मैं ध्रित जोड़ा कंजिस्टे कर रहा ना किर्शकर उप डेबिट तू कैपिटल तू कैपिटल अकाउंट है ना कैश अकाउंट डेबिट तू कैपिटल अकाउंट बिंग वगएरा नहीं लिख रहा है फिलाल थोड़ा स्पेस की कमी होगी आपने लिखना है एक्जाम में या कि टैन थाउसन सेकिन इंट्री पर चलते हैं इसको मैं लाइन भी डाल देता हूं ताकि दिक्कत ना है ना यहां से आंसर शुरू है ठीक है चलिए सेकिन इंट्री सेकिन इंट्री में क्या कहता है गुड्स परचेस 10,000 रुपीस हमने समान खरीदा 10,000 का ट्रेट डिसकाउंट 10 परसेंट और 5 परसेंट 50 परसेंट अमाउंट पेट आपने इस तरीके की कुश्टन्स पहले किये हुए हैं बस मैं इसको केल्कुलेशन बेस पे कर देता हूं पिर भी वर्किंग ओग गुड्स परचेस तो यहां एका परचेस परचेस आपने हाला की 10,000 किया हैं सबसे पहले माइनस करते हैं ट्रेट डिसकाउंट ट्रेट डिसकाउंट हमारे कितने परसेंट है 10% मीन्स हजार रुपे बचा 9000 इसका 50% निकाल लेते हैं 4500 और नाव 4500 50% पेड़ किया तो लेश सीडी माइनस कर देते हैं अगर इस पॉर्षन को हम कैश मानते हैं तो यहां सीडी लगेगा यह वाला हमारा पॉर्षन क्रेडिट हो जाएगा है ना तो यहां पर हम लगाते हैं कैश डिसकाउंट कितने परसेंट है भाई 5% 5% इसका ल क्रेडिट पर ही है थोड़ा स्पेस कम हो सकता है शायद जैनल एंट्री क्या करेंगे देखो परचेज अकाउंट डेबिट टू कैश टू डिसकाउंट और टू में आ जाएगा हमारा क्रेडिटर नाम मेंशन है कहीं भी कुश्चन में नहीं फिर भी 50% अमाउंट पेमिंट हो रहा है means कुछ उधार तो है टू क्रेडिटर डिसकाउंट अकाउंट और क्रेडिटर अकाउंट मैं नहीं लिख रहा भी परचेज में आ जाएगा पूरे 9000 कैश में 4275 225 4500 यह सेकिन एंट्री ठीक है मैं कोसिस करता हूं कि मैं थर्ड एंट्री यहां करूं थर्ड एंट्री थर्ड में देखो जी एस्टी 12% है मैंने समान बेचा है और जी एस्टी है तो जी एस्टी 12% लगेगा तो कौन सा जी एस्टी लगेगा वर्किंग नोट में बता देता हूं मैं यहां है और सेल्स इस इसेल्स इस इकली हमारा सेल्स क्या है भाई 50,000 और प्लस जी एस्टी बोला तो यहां पर लगेगा आपका आउट्पुट इंपूट एस फिर से प्लस आउटपूट कौन सा एक लगे का सेंट्रल सी लगा रहा हूं और स्टेट का एस लगा रहा हूं इस पेस नहीं है मेरे पास छे परसेंट छे परसेंट आएका 1200 और 1200 टोटल पेमिंट जो बनता है यहां पर वो बनता है हमारा 2400 यानि 22400 समान जो सारा डील हुआ है वो हुआ है नगद में तो आएका कैश अकाउंट डेबिट 22400 टू सेल्स सेल्स किया है हमने पूरे 20,000 का और टू आउटपुट लाइबिलिटी एन आउटपुट तो ब्रैकिट में सी लिख रहा हूँ यानि सेंटर के लिए है 1200 और टू आउटपुट इनके आगे अकाउंट भी लगाना है आपने 1200 देखो मैंने लिखा नहीं है हाला कि यहां सेल्स अकाउंट भी आना चाहिए इस पीस की थोड़ी कमी है इसलिए मैं इस तरीके से कर रहा हूँ तो आप ज़्यादा चिंता नहीं करना है यहां तक बता है कि मैंने समान खरीदा पचास अजार रुपे का ओके पर्चेज 50,000 सबसे पहले इसके अंदर क्या माइनस होना चीए सबसे पहले माइनस होना चीए ट्रेड डिसकाउंट लेस ट्रेड डिसकाउंट 10 परसेंट यानि 5,000 यह आगया 45,000 ठीक है 10 की जगहाँ पर मैं एक काम करता हूं इसे 20 कर देता हूं थोड़ा कैलकुलीशन आसान हो जाएगा ठीक है यह लो 10,000 और 40,000 अब इसके अंदर प्लस होगा अब इसने बोला है GST में और आसान कर देता हूं चलो GST लिखते हैं ठीक है तो इन्पुट Central का और Input State का इसका कितने परसंट आपको 10 परसंट है तो 55 यानि 2000 टोटल होगे 44,000 है ना अब 44,000 जो आपको दिख रहा है है हाँ पे 44,000 इस 44,000 पे आपका जो 44 पे हाफ अमाउंट आपने पेड कर दिया है ना तो 50 परसंट अमाउंट पेड है 50 परसंट नहीं पेड है तो अगर मैं 50 परसंट करूँ इधर करते हैं तो 50 परसंट कितना होगा 22,000 जो पेड है और 50 परसंट क्या होगा 22,000 जो अनपेड है तो CD इस पे कटेगा CD अगर 22,000 पर मैं 5% लूँ तो 1100 और 22,000 मैं अगर 1100 माइनस करूँ तो मैं 20,900 ठेक है ये तो हो गया हमारा calculation थोड़ा congested है लेकिन समझना simple है purchase हमारा कितने का था 50,000 का और trade discount कितना दिया था हमने trade discount दिया है हमने 10% जो किया है 20% जो किया है 10,000 40,000 और 22,000 का cght, sght इसकी general entry मैं यहां कर देता हूँ फोर्थ की ठीक है इसकी general entry purchase account debit उसके बाद 2 output इन्पूट है न, इन्पूट यहां थोड़ी सी congested हो सकती है आपको देखने में that's why मैं इस फोर्थ की general entry न, जैसे आप यह note करोगे इसके बाद कर दूँगा working note तो कर लिया है अब laser बना लेते हैं, laser कितने बनेंगे laser numbering कर लेते हैं न, यही तो सीखा था, एक, दो, और purchase, तीन, cash बन चुक है discount, चार, creditor, पाँच, पाँच के बाद, cash बन चुक है, sales, 6, 7, and 8, total 8 account है और input का भी बनेगा हमारा 9, 10, total 10 account हमें बनाना है, चलिए 10 account बनाते हैं करते हैं कि यह थोड़ा इदा रुग गया कोई बात नहीं कि चलिए एलेफ का कॉल आप मैं फिलाल के लिए नहीं डाल रहा है कंजिस्टिट होनी के विए से नहीं तो आप डालना है मैं सरिफ यहां लिख देता हूं कि आपने लिखना है फूरा यलिफ दियान लखना है कुछ लाइन थोडिसी ये यह हाणी टेड़ी है इसको सब्सक्रना कि देख रहा हैं आप सब्सक्र recklessार को यहां तक पूरा इंटे तक ले रहे हैं चलिए एक या अपिज़की बन गया उपर का बस हमें तो टेकनीक सीखना है उसके आद मैं लाइव क्लास में लिलू हूँ इसके नीचे ठीक है अब यहां क्या किया जाए बताओ दो अकाउंट बन गया तीन अकाउंट चलो यहां तक खीज देते हैं इसलिए कह रहे थे थोड़ा टोटल लंबर ओफ अकाउंट दस बनेंगे हमारे टोटल एक, दो, तीन, चार इसने तो चार में ही दम तोड़ दिया भाई इधर डेट का कॉलम नहीं डालते हैं ठीक है चलो इधर छोटे-छोटे बना लेते हैं फिर फिर लेजर भी बनाना है सर डेट का कॉलम अब देखो मेरे पास स्पेस थोड़ा कम है तो मैं डेट और एलेफ का कॉलम नहीं बना रहा डेट के जगहे पे मैं नमरिंग लिख दूँगा आप नोटिंग करोगे तो साइड में डेट का भी कॉलम बना लेना ठीक है ठीक है ना बोलते क्यों नहीं हाँ या ना ये लो बच्चे चुफ हो गए कुछ बच्चों की सिकायत है सर हमारे डाउट नहीं ले रहे हम बोलते हैं आप जवाब नहीं दे रहे बच्चे कॉनसेप्ट के बीच में मैं किसी की नहीं सुनता आप जो मरजी चैट पर डालते रहे हैं मैं देखूँगा ही नहीं रिजन पहले कॉनसेप्ट एक दो तिन चार नौ बन गया एक और हम अरजिश्ट कर लेंगे यहां पे एक और यहां अरजिस्ट किया जा सकता है ठीक है बना लिया बस समझो सर लेजर मैं इधर मिटा दूँगा यह वाले पॉइंट्स आपके नोट करने के बाद फिर लास्ट में लेजर बनाएगे ठीक है सबसे पहले अकाउंट का नाम लिख देते हैं सबसे पहले कैश अकाउंट उसके बाद क्यापिटल अकाउंट उसके बाद आपका परचेज अकाउंट परचेज अकाउंट के बाद आपका फिर डिसकाउंट रिसीव अकाउंट Discount Receive के बाद Creditor Account Creditor Account के बाद Sales Account Sales Account के बाद Output GST Account और वो भी Output किसका? Central का अब Output SGST ठीक इसी तरीके से हमें बनाना पड़ेगा Output Input एक Input भी होगा मैंने यहाँ पर देखो Calculation में दिखाए है Input यह Input का भी बनेगा Input CGST और Input SGST सारा बना लिए ठीक है और रहा सेल और परचेस बन चुका है क्या? परचेस सेल बन चुका है बस इतने ही बनने हैं Leather जो मैंने बना लिए इसके अंदर मैं एक जगह पर लिख देता हूँ, आपने पूरे पर लिखना है, मैं एक जगह लिख देता हूँ, Particular और यहां Amount यहां पर डेट और LF का भी कॉलम बना दे ओके आपके लिए एक में बना देते है और यहां भी बना देते हैं आपके लिए और Amount और Particular ठीक है? आपको समझ में आ रहा है यहां तक? ठीक है Cash, Capital, Purchase, Discount, Creditor, Sales, Output, GST, SGST, Input और Input सारी चीज़े हमने डाल दी Now अब हम पोस्टिंग करते हैं सबसे पहले Cash Account में जाएंगे और लिखेंगे 2 Capital याद होगा, First Entry है हमारी 2 Capital यही करते हैं न, 10,000 रुपे Cash में गए और 2 Capital 10,000 इसके बाद Capital में जाके क्या लिखेंगे? Buy Capital में जाके Buy Cash 10,000 Dated नहीं है तो एक नमबर डाल देते हैं और यह जो कॉलम है न, Date वाले Particular Amount यह तो Amount तो मैं लिख देता हूँ Particular भी लिख देता हूँ, चलो लिखते जाते हैं आपने लिखने होते हैं वैसे यह Date है यह Particular आप वो लोगे सार, LF तो लिखा नहीं LF लिख ले न, आपके पास तो Register है मेरे पास Register नहीं है तो मैं उसी के According काम कर रहा हूँ आज है न, चलो यह First Entry Done इसको मैंने Done लिखा First के बाद Second Entry हमने यहां पे किया है, Purchase में जाएंगे अब देखो समस्या तीन-तीन है यहां Point यहां तीन-तीन है अब समझने वाली दिक्कत है कि इसलिए मैंने करवाया है सबसे पहले हम जाएंगे Purchase में Purchase में 2 Cash, 2 Discount और 2 Creditor लिखना पड़ेगा तो Purchase में गए मैंने लिखा Purchase में जाके सबसे पहले 2 Cash 2 Discount और 2 Creditor और Amount आ जाएगा Cash में 4275 225 यह Deceive वाला है और 4500 इस तरीके से लिखना है और भी आएंगे इसके अंदर तो भी ठीक है तो देखो Purchase में गए और 2 और Amount भी हमने इसी का लिया अब Amount किसका लिया जाता है नहीं लिया जाता वो आपको सोचना पड़ेगा है न क्योंकि आपने जब 2 Cash लिखा तो Purchase किया है Cash में इतने का डिसकाउंट इतने का दिया और क्रेडिटर इतने का है टोटल खरीदा रही आपकी बन गई यहां पे 40,000 रुपे का अगर हम टोटल कर ले तो 40,000 रुपे की टोटल बन जाएगी ठीक है चलिए अब जाते हैं Cash में और लिखेंगे हम Buy Purchase Cash में गए Buy Purchase Second entry चल रही है Cash में जाके Purchase देखो यहां Purchase में जाके तो 2 Cash लिखा Amount Cash वाल ही था अब Cash में जाके Buy Purchase लिखा तो क्या Amount Purchase का होगा ऐसा नहीं है आपको समझना पड़ेगा Cash में जाके Buy Purchase का मतलब Payment कितने का हुआ है 4275 अब समझे इस बात को मैं किस में गया मैं गया Cash में Cash में जाके Buy Purchase लिखतो रहा हूँ लेकिन यह भी सोचना पड़ेगा Cash Payment कितने का है क्योंकि Credit में क्या होगा इस बात है हमें पता चल रहा है कि Purchase किया है To Cash तो Cash में जाके क्या लिखना है Buy Purchase ऐसे ही Discount Receive Discount Receive है यह Allowed वाला नहीं है एक कॉलम और बनना है Discount Allowed का जो कि मैं भी बना दूँआ तो Discount Receive है क्योंकि Purchase किया है तो Credit है Discount Receive है तो Discount Receive में जाएंगे और लिखेंगे Buy Purchase Amount Discount का कितना है वो लिखो यानि Simple जिस Account में जाते हैं Amount उसी का Total बनता है हमारा ठीक है ऐसे क्या पता चलेगा Discount मिला किस पर मिला है न अब Creditor में जाएंगे लिखेंगे Buy Purchase Creditor में जाके Buy Purchase और Amount 4500 यह सारी के सारी Entries Second Entry है हमारी सब मैंने डाल दिया ठीक है Third Entry हमारे सामने Sales की है यहां तक देखो फिर दुबारे बताओ फिर अगेन एक बार बताओ चलिए Purchase में गए और लिखा Two Cash Two Discount और Two Creditor Purchase में आ गए Two Cash Two Discount Two Creditor अब Cash में खरीदारी इतने की Discount दिये इतने की और Creditor इतने का आ गया ठीक है अब Cash Account में गए और वहां क्या लिखेंगे Buy Purchase लेकिन Amount कौन सा? Cash में तो Cash में Buy Purchase यह आ गया उसके बाद Discount Receive है यह तो Discount Receive में भी जाके क्या लिखेंगे? Buy क्योंकि Buy में क्या है? Purchase है तो Discount Receive में जाके Buy Purchase Final Creditor में भी जाके Buy Purchase हमने लिख दिया ठीक है? हाँ सर यह ठीक है यहां तक समझ आ गया अब छटी Entry और साथ भी जो यह है इसको करते हैं फिर से Cash में जाएंगे लिखेंगे 2 Sales 2 Output GST और 2 Output GST ठीक है? चलिए Entry No.3 2 Sales Sales का पैसा कितना आया हमारे Cash? इतना आया है लेकिन हमें Cash वाले Amount को लिखना है Cash में जाके 2 Sales अब Sales में हमारे 20,000 था और यहां पे आया Output C GST 1200 और Output S GST Output S GST 1200 पहले इस पॉइंट को समझो देखो Cash में हमारा पैसा इतना जरूर क्योंकि Sale कर रहे हैं तो हमारे पास पैसा इतना जरूर आया है यह Total पैसा आया है लेकिन Sale के पैसे आये मेरे पास यह Output GST के आये और Output S GST के आये यह Total अगर आप इन दोनों को Total करो तो कितना पैसा रेसीव हुआ देखो 22,400 ही तो आएगा 22,400 ही आएगा ना Total करो जो यहां पे लिखा है है के ने अब देखो तो Sales में जाएंगे बताओ फटाफट क्या लिखेंगे Sales में जाएंगे हुआ हैं लेकिन मेरी सेल जो माने जाएगी 20 ही माने जाएगी वह तो सरकार को में तो सरकार को में क्वाइब याओग इसके पाद सेञह जाने के बाद और सीडिय इस्ट में कैश में ही इस question को बिना देखे भी करना है ठीक है दुबारा देखिए cash में गए two sales ठीक है लिख लिए मैंने और two output और two output cash में अब sales में गए buy cash लेकिन amount sale का output gst में गए buy cash क्योंकि cash में payment हुआ है amount 1200 का output gst में फिर गए हम sgst में फिर से हमने लिखा buy cash लेकिन amount बारा सो तो इससे यह proof हो जाता है कि हमें साफधानी के साथ देख के करना पड़ेगा कि हमें अंदाजा लगाना पड़ेगा ऐसे पता है क्या समझ मैंना है देखो sales कि आहाँ sales कितने का बीस हजार का ठीक है gst का पैसा मिला है purchase से कितना 1200 रुप है यहाँ पे gst का पैसा मिला है कितना 1200 रुप है तो यह account तो अपने आप में कहता है cash account पढ़ू मैं एक बार cash में पैसा आया capital का sales का gst का गया purchase का तो देखो साफ simple पता चलता जाता है हमें ठीक है ना हाँ sir done ठीक है हमें पता चल रहा है चलिए अब मैं general entry four की बात करता हूं यह जो हमारे पास column बच गए हैं यह four के लिए ही है तो four की general entry मैं कहां करूं मैं यहीं पे थोड़ा adjust करके कर देता हूं ठीक है adjust करके कर रहा हूं four की general entry purchase किया है तो purchase account purchase account debit input cgst input sgst two sales sorry two cash और two discount receive और एक और इसके नीचे टू आ जाएगा टू discount receive के बाद two creditors अभी दिखा देते हैं बोलते सर्थ दिख नहीं रहा नीचे दिख नहीं रहा कट गया कट गया कोई बात नहीं अभी दिखाते हैं ओ लो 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 अब दिख गया आपको बोलो दिखा या नहीं दिखा सर दिख गया ठीक है ठीक है जी यह लो दिख गया इसमें अमाउंट कितना आएगा purchase कितने का किया आपने परचेज किया आपने 40,000 इंपुट कितने का है सर इंपुट यहाँ पे है 2000 और ये भी 2000 कैश में कितना हुआ कैश में 20,900 डिसकाउंट रेसीव 1100 और ये 22,000 ये लो जी हो गया अब इसकी जरनल एंट्री अब समस्या आ गई समस्या अब आई है में कि सर पहले तो या तो debit में दो था हमारा या credit में देखो जैसे पहले credit में 3 ऊपर एक तो कोई बात नहीं और यहाँ पे भी credit में 3 और ऊपर एक कोई बात नहीं वो चल रहा था लेकिन अब debit में भी 3 और credit में भी 3 तो अब किसके amount को कैसे करेंगे ये समझना है अब किसके amount को कैसे करेंगे अब एक एक करके दिहान से purchase में जाके क्या लिखेंगे 2 cash तो मेरा purchase ये रहा और मैंने लिखा 2 cash आप मुझे ससच बताओ purchase में cash कितना गया तो जवाब है sir purchase में जाके 2 cash 2900 2900 सिंपल समझ रहे हैं हम purchase में गए और purchase में जाके क्या लिखा 2 cash cash में payment कितना है cash के जगह पे हमने cash का amount ले दिया simple बड़ा ही आसान है कोई परिशानी कोई दिक्कत नहीं sir ठीक है okay आगे चलते हैं अब input में जाएंगे अब क्या लिखें अब आप समस्य यह के sir input का क्या है तो देखो इसके पीछे थोड़े से dispute भी है कि जो आपने पैसा receive किया है इसके उपर मैं अलग से भी एक class लूँगा अभी आगे continue जाओंगा तो जो पैसा आपने receive किया है इसमें GST हम मान लेते हैं कि include करके हम पहले सरकार का पैसा receive कर रहे हैं उसके बाद बागे किसी का करेंगे तो हमारा यह exemption है ठीक है न मैंने बोला कि चलो भाई 20 रुपे का burger 10 रुपे का tax total कितना हो गया 30 रुपे किसी ने मुझे 15 रुपे दे दिये तो मैं मान के चलूँगा कि 10 रुपे tax के दिये हैं और 5 रुपे मेरे sales के हैं यह मानना है हमने cash में ठीक है clear तो हमें मान के चलना है के GST का पहले पैसा आ गया तो अब सर cash में तो आपने sales दिखा दिया इतने का मैं मना कब कर रहा हूं मैंने cash में sales कितना दिखा यह और GST में तो सर है यहां पे 4000 रुपे तो वह तो गड़बड हो जाएगी तो इसको कैसे किया जाए इसको करने का तरीका देखो हमारे पास purchase म करना पड़ेगा हमें हमें cash को तोड़ना पड़ेगा तोड़ना पड़ेगा या फिर मैं एक काम करता हूं यहां तक आपको clear है मैं इस entry को ना अलग से लेके चलूँगा ठीक है आज सिर्फ GST का यह करता हूं यह यह calculation रखना इस entry को मैं fresh पूरे board पे पहले समझाओंगा क्य है इसे मिटा देते हैं समझ गए सिर्फ तीन कई करें यह लो इसको भी काट दिया मैंने मिटा दिया यहां तक हर बच्चे को clear है यहां तक इसके आगे का concept में अलग से लेके सिर्फ एक entry को मैं अलग से explain करके laser बना के करके दिखा हूं ठीक है हां सर यह समझ में आ गया है चल करें का मैं अलग से करके बताऊंगा वर्किंग नोट यह है मैं सब मिटाऊंगा आप नोट करेंगा तो फोर के लिए special laser मना के दिखा दूआ है लो जी और कितनी हेल्प करें आपकी कि चलिए आपके कंदों पेक और बोस डाल रहा हूं मैं पोस्टिंग कर दिया मैंने टोटलिंग भी कर दिया मैंने यह तो है निजी छोड़िए टोटल आपने करना है और टोटल करके जब मुझे होमवक भेजोगे तो इस पेशली होमवक पर हाइलाइट करके भेजना है सर आपने कोशन छुड़वाया था मैंने अपने आप सेल्फ किया है किरपया करके इसे चेक करके रिवर्ट करें मैं तुरत पढ़के रिप्लाई करूँगा अरजंट रिप्लाई करें लिखना आपने मैं अरजंट रिप्लाई करूँगा ठीक है बच्चे अब मैंने कितने तक पॉइंट कवर किये हैं, तीन पॉइंट, इसके अंदर थोड़ा GST को मैंने डाला है, तीन पॉइंट के अंदर, और तीन पॉइंट के साथ साथ, अब आगे हमारा सारा का सारा जर्नल एंट्री भी है, पॉइंट वन, टू, एंट थ्री, और उससे रिलेटर लेजर है, क्या म जल्दी नोट करें फटा फट से, जल्दी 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 नोट करें, सारा में करें पॉइंट ि नोट करें पॉइंट बहुद नोट से, जल्दी नोटस को लेगे हमा बाझे ओॉदे हैं, भोड़ा के जल शॉइंट है, पें धुझे टीन, एंगे चाला है, के तिन में में बैंगे हैं, का से फिलित जल्दी ojosसेंन में दॉइंट झाल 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 और इस question का trial balance भी बना के दिखाना है ध्यान रखना है अपने झाल झाल कर लिया note प्यारे बच्चो इसके उपर जो मैंने ये working note किया है ये note कर लेना इसे ही या मैं मिटा देता हूँ आपको तीन ही point करने है इस point को मैं मिटा देता हूँ इसके उपर मैं अलग से question लेके आ रहा हूँ और अलग से सरिफ जहां नीचे दो उपर दो थोड़ा complicated है इसलिए मैं उसको चाहता हूँ का आपको आराम से आदे घंटे एक घंटे लगा के समझाओं क्योंकि ये काम आने वाले चीज़ है हर कोई इस बात को नहीं बताता मैं अलग से time ले रहा हूँ इसलिए तो regular class चल रही है आपके अब इसके बाद जब हम अगला topic करेंगे तो आज आप यहीं तक note करें मैं कुछ homework देता हूं assignment पहले उस assignment को करें तब मुझे लगेगा कि मैं आपको ये question करवा सकता हूं तब मैं करवा दूँगा मैं करवाना तो है मैं करवाना ही है पका लेकिन पहले जो मैं assignment आज दूँगा आपको वो assignment करके मुझे भेजना है कल तक और जब वो कर दोगे तो मुझे लेजर का जो चेप्टर है उसके भी सारे कोश्चन करा दूगा और बोलो लेजर भी खतम कर देंगे कल यानि हमारा लेजर तो आज खतम हो गया और सौरी ट्राइल बैलेंस मैं लेजर निकल गया दिमाग से ट्राइल बैलेंस कल आपका ट्राइल बैलेंस भी खतम हो जाएगा तो laser भी खतम, trial balance भी खतम, क्या-क्या खतम हो गया, chapter 1 खतम हो गया, chapter 2 खतम हो गया, chapter 8 खतम हो गया, journal entry वाला, chapter 9 खतम हो गया, laser और एक chapter 12 या 13 है आपके book में, trial balance के नाम से अलग से वो भी खतम कर लिया, कुछ बच्चों के exam आने वाले हैं, 15-18 से, तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, third और four chapter, third theory का है, उसके चिंता मत करो, वो मैं अलग से भी आपको video share कर दूँगा, वो कर रखा है मैंने, वो मैंने कर रखा है recording, लेकिन अभी नहीं दे रहा क्यूंकि मैं practical में आपको आ रहा है, इसलिए मैं नहीं चाहता कि आपको theory में उलजाओ, इसके बाद आपका एक accounting equation रहेगा, और एक रहेगा आपका voucher और subsidiary, तीन chapter practical है बीच के, तो subsidiary book में दो दिन लगेंगे, accounting voucher के अंदर मैं एक से दो दिन मान लो, एक accounting equation तीन दिन इसे मान लो, और एक cash book बहुत बड़ा chapter है, थोड़ा सा वो मेरे लिए, और वो आपके लिए भी उसके अंदर practical question है, और आगे future में काम आता है, तो उसको भी उसके भी करेंगे, ठीक है, तो कल मिलते हैं हम, same time पे, और एक बात और ध्यान रखना है, प्यारे बच्चों आपको, कि पढ़ने के साथ साथ आ बहुत जल्दी conduct करूँगा, offline का मतलब क्या है, कि आपको question paper मिलेगा, उसको solve करके उस time duration में upload करके मुझे देने हैं, ठीक है, जी सर, बिल्कुल ठीक है, thank you so much, अब फटा फट से आप इसकी practice करें, जो मैं question दे रहा हूँ, okay, bye bye बच्चों